नमस्काल दोस्तों हमारा चेनल उर्जा नव वर्ष 2020 में आपका हादिक स्वागत करता है दोस्तों आप लोग नियूएर इव मना रहे होंगे कल से आपका नव वर्ष शुरू हो रहा है तो नव वर्ष की शुरुआत अगर हम कुछ छोटे छोटे उपायों के साथ करें वर्ष का पहला दिन है और बुधवार को पढ़ रहा है नव वर्ष का पहला दिन तो दोस्तों हम एक छोटा सा उपाय अगर कर लेते हैं तो पूरे बर्ष हम खुशाल रहेंगे जैसा कि हमें पता है कि बुध पाणी का कारक है बुध बुधी का कारक है बुध हमारी बेहन बेटी बुआ का कारक है इनसे रिस्तों का कारक है तो अगर हम बुद्ध का ये छोटा सा उपाय कर लेते हैं तो हमारा जीवन संतुत रहेगा हम तो खुशाल रहेंगे ही हमारी बेहन बेटी बुआ भी खुशाल रहेंगी तो दोस्तो ये जो छोटा सा उपाय हम बताने जा रहे हैं अपने वीडियो में इसे आप अवश्य ही कर लें कोई बड़ा कारी नहीं करना है कोई बड़ा खर्चा नहीं करना है बस एक छोटा सा उपाय आप करेंगे और खुशाली आपके साथ रहेगी तो दोस्तो आप नववर्स अपने तरीके से मनाएं अच्छे से मनाएं खुश रहें बिंदास रहें और ये छोटा सा जोटिय से उपाय आप कर लें और अपने बुद्ध को ठीक रखें तो दोस्तो आपको करना क्या है कि आप पालक लेंगे पालक आप अपनी श्रद्धा अनुसार लें आप कितने ही किलो पालक ले सकते हैं और बहुत पालक आपको खिलाना है गाय को आप पालक की जगह गाए को हरा चारा भी खिला सकते हैं अगर आप गाए को हरा चारा खिलाते हैं तो ये हो जाता है आपका बुध का उपाय और बुध हमारी बाणी का भी कारक है तो दोस्तों आप समझ सकते हैं कि अगर हमारी बाणी सही रहती है तो हमारे रिष्टे स्वता ही सही रहते हैं जातर चीजें बाणी के ही खराब होने से खराब होती हैं हमारे रिष्टे भी बाणी की वज़े से कई वार खराब हो जाते हैं और पुद्धी भी हमारी बुद्ध की ही कारक है तो हम बुद्ध का उपाय करके अपने जीवन को खुशाल बना सकते हैं तो दोस्तों कल नव वर्स की शुरुआत गाय को चारा खिलाने के साथ करें और खुश रहें आपको हमारे वीडियो कैसे लग रहे हैं और आप अपने विचार इस वारे में अवश्य रखें अपनी राय अवश्य दें कि आप और क्या हमारे वीडियो में देखना चाहेंगे धन्यवाद आपका पूरा वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक करें सब्सक्राइब करें और सेयर भी करें नमस्कार दोस्तों फिर मिलेंगे